तो यह आज हमारा दूसरा दिन है काम शुरू करने का और अभी तक्रीबन आदे से ज्यादा काम हो चुका है यह फार्म हमारा बनेगा दो सो साथ बाइतीस जिसको हम फार्म अंदर से अगर गिने तो डाइस सो बाइतीस दो सो पचास बाइतीस फीट तो बस अब इतना बरना बाकी है और फिर उसके बाद इनका काम पूरा होगा भी इसको और ज़्यादा दबाएंगे ताके मजबूत हो जाएं यह जितना काम आपको दिख रहा है यह 10 very किया है इन्होंने पिचार ट्रैक्टर एक साथ लगाए है जी सी भी काम कर रहा है दस गन्ते के अंदर इतना काम किया है अभी इनका टार्गेट है आज पूरा करने का, देखते है क्या होता है, तो अभी ये दूसरा ट्रेक्टर भी आ चुका है, इन्हों ने इतने वक्त में तकरीबन पौने 200 ट्रेक्टर हिटी यहां डाल दी है, और अभी हम आपको देखाएंगे वो इससा जहां से ये मिट्टी ला रहे हैं, वहां कितनी खुदा हुई है, क्या काम हो है, क्योंकि उसको हमें तालाब के अंदर तब्दिल करना है, वो जगह भी हमें बरबाद नहीं करनी है, तो वो भी हम आपको दिखाते हैं अभी इन्शादला, तोड़ी देर में, क्योंकि उसके लिए हमें वहां जान नहीं किया है, तो सबस्क्राइब कर लीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, अभी ये पूरा जिसे भी के जरीए से दब कर तयार हो जाएगा, अभी इसकी हुचा ही तकरीबन साड़े चार फीट ऐसे कुछ हुई है, लेकि इसको दबा कर तीन पिन कर दें आएगा कर दो, अब हम चांपको दिखाते हैं और हम आपको दिखाते हैं यहां एक फाम बन रहा है, शिपके के सबक्रादर की यहां कुछ इन्होंने बच्चों को खेलने के लिए बनाया है और अभी एक और कुछ बनाने वाले हैं स्वीमिंग पूल वगेरा है तो यह तरह का पिकनिक स्टैंड बन रहा है ताइम वेस्ट का हो या टाइम पास का हो यहां काम चल रहा है यह जट्र बढ़के निकला और आगे एक और लग रहा है और तीसरा यहां जो था वहां निकल चुका है अब यह काम चल रहा है यहां इसको पूरा अच्छे से कालाब की शकल दे देंगे अब इसकी गहरा ही तकरिबन साड़े पांच पीट हो चुकी है अगर रास्ता बनाए है अंदर उतरने के लिए तो यहां से च्रेक्टर आता है और बरते हुए आगे निकल जाता है यह इनका काम है वीडियो देखने के लिए शुक्रिया मिलते है अगले वीडियो में ख़दा हाफिज